आनिंग बच्चो आज हम पाठ पाँच व्रक्षा पेड पढ़ेंगे चलिए इसके श्लोक और अर्थों को पढ़ते हैं वने वने निवसंतो व्रक्षा वनम वनम रचियन्ती व्रक्षा अर्थ प्रतीक वन में व्रक्ष रहते हैं व्रक्ष प्रतीक वन बनाते हैं शाखा दोला सीना विहागा ते किमुपी कूजनती व्रक्षा पक्षिगंड तहनी रूपी जूलों में बैटे हैं ते किमुपी कूजनती व्रक्षा व्रक्ष उनके द्वारा कुछ भी कूखते हैं पिवन्ती पवन्म जलम संत्तम साधू जना इव सर्वे व्रक्षा सजन लोगों की तरह हैं वे निरंतर पवन और जल का पान करते हैं इस प्रशंती पादे पातालाम चा नभास शिश्व विहनती व्रक्षा व्रक्ष जड हुपी पैरों से पाताल को छूते हैं नभास शिश्वस विहनती व्रक्षा तथा सिर्पर आकाश को डोते हैं पयो दर्पने स्वै प्रति विंबं कोतु केन पश्यंती व्रक्षा पयो दर्पेन स्वै प्रति विंब व्रक्ष जल रूपी दर्पन में कोतु कून पश्यंती व्रक्षा अपनी प्रछाई को उत सुकता से देखते हैं प्रसार्य स्वच्छ छाया संस्त्रणम कुर्वन्ती सत्कारम व्रक्षा प्रसार्य स्वच्छ छाया संस्त्रणम व्रक्ष अपनी छाय रूपी विस्तर को फैला कर कुर्वन्ती सत्कारम व्रक्षा फैला कर सत्कार करते हैं आपको इस पार्ट का आर्थ श्लोक सहीत लिखने हैं चलिए अब इसके शब्दर्थ पढ़ते हैं वने वने प्रतेक वन में निवसंते रहते हुए रच यंती रचते हैं शाखा तहनिया दोला जूला आसीना बैठे हुए विहगा पक्षिगन किमपी कुछ भी कूजनती कूकते हैं संततम निरंतर लगतार साधू जना तपस्वी लोग इव की तरहां पिवनती पीते हैं इस प्रशंती इश्पर्ष करते हैं नभा आकाश को सिर्चू सिर्पर वहनती ढोते हैं पयो दर्पेंड जल रूपी दर्पेंड स्वे प्रतिबिम्बिम अपनी प्रतिबिम्ब को पश्यंती देखते हैं कोतुकेन आश्चर्य से प्रसार्य फहलाकर स्वच्छाया संस्तरम अपनी छाया रूपी बिस्तरे को सतकारम आदर प्रशन नमबर तीन वचना नुसार रिक्तिस्थानी पूर्यते वचनों के अनुसार रिक्तिस्थानों की पूर्ति करें एक वचनाम धिव वचनाम बव वचनाम जलम जले जलानी बिम्बम बिम्बे बिम्बानी पवने पवनो पवनान जना जनो जनाहां प्रशन नमबर चार कोस्ट केशु प्रदता शब्देशु उप्युक विभक्ति योजियत तव रिक्तिस्थान पूर्यते कोस्टरक में दिये हुए शब्दों से उप्युक विभक्ति जोड कर रिक्तिस्थानों की पूर्ति करें तुवाम जलम पिवसी, चात्रा दूरद्रशनम पश्यती, व्रक्षा पवनम पिवन्ती, ता कथम लिखियंती, आवाम जन्तुशालम गच्छावा